अगर मुझे एत्बार के बारे में कुछ कहना है तो यू शुरुवात करना चाहेंगे कि ठुमके भी ठुमके लगा दें, ठुमके भी नचके दिखा दें, खुद बखुद थिरकेंगे कदम बस एक बार कोई एत्बार बजा दे, एत्बार is a grand song जैसे आपने देखा ये, इसे रिदम है, और मुझे लगता है कि चाहिए जश्न हो, और या मीठी नोग जोक, या खुशिया, हर तरह के जो माहौल में, या जैसे फेस्टिविटीज हो, वेडिंग्स पे, जब भी ये गाना बजेगा, लोग जूमने पर, ठिरकने पर, नाचने पर मजबूर हो जाएंगे हम जाना चाहेंगे सबसे बहरे इतबार आके, कैसे माइन गया या आपने कि यही गाने बढ़ाना क्यों हो जाएंगे, तो मुझे ऐसा लगता है कि यह जो गाना, जब हम इसे कंसीव कर रहे थे, तो इसे एक फेस्टिविटीज, पार्टी सौंग के तौर पे इसे कंसीव कि लगे कि हैं, इस तरह की गाना हमें चाहिए, तो वैसे जिस पैठे हुए थे कंपोजर के साथ, इन सडली, जो हमारे लिरिसिस्ट हैं, अविनाश चोहान, बड़े कमाल के इंसान है, और उन्हें बस कुछ लाइन लिखी और उन्हें सुनाई, बस एक बार, तू एक बार मेर एक बार कर ले, फीलिंग का डाल के तू अचार, दिल का तु जार ढख ले, और जिस क्लिक हो गया किया, वाह, बस हो जाए, एक बार की सकसर सब किसको देना चाहें लेगी, तो कि मोल को, म्यूजिक को, या पिक्चराइजेशन को, मुझे लगता है, अगर आप किसी एक को भ अभी जिस एक्जाम्पल दिया, कि लिरिक्स कितने मज़ेदार हैं इसके, कि बिन बुलाए आ गया क्यों, करके बाय ना गया तू, सर पे साय सा खडा क्यों, सिंपथी ले तू. आप किब दिया जिस एक किव कुछ अलग से मुजिक बनाए, कि अगर आज भी अगर हम कजरारी सुनते हैं, अब कुछ भी कहते हैं, अब कुछ भी कहते हैं रो, आज भी अगर बीडी जलाईने, कुछ भी कहो, रिदम बगहरा सुनो, तो यू फिल लिसनिक टू.